दोस्तों, आपको whatsapp Par Kisi Ne Block Kiya Hai ya nahi, ये आप कैसे पता कर सकते हैं? दोस्तों, कई बार क्या होता है कि whatsapp पर आपको किसी का डीपी नहीं दिखाई देता है, उसका लास्ट सीन दिखाई नहीं देता है, तो आप सोचते हैं कि उसने ब्लॉक कर दिया है। लेकिन दोस्तों, इससे आप 100% श्योर नहीं कह सकते कि उसने आपको ब्लॉक किया है। तो दोस्तों, आपको कैसे पता चलेगा कि अगले बंदे ने आपको ब्लॉक किया है? तो उसके लिए दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको तीन ट्रिक बताऊंगा जिससे आप 100% पता कर सकते हैं कि सामने वाले ने आपको ब्लॉक किया है। कैसे पता करेंगे, जानने के लिए वीडियो को लाइक करें और ध्यान से एंड तक देखें। और अगर हमारे चैनल या फिर पेज पे नए हैं तो ऐसी ही और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब और फॉलो ज़रूर करें। तो आइए दोस्तों, मैं आपको बताता हूँ आप ये कैसे पता कर सकते हैं कि किसी ने आपको whatsapp पे ब्लॉक किया है या नहीं। तो उसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आपका जो whatsapp है इसे ओपन करना है। दोस्तों, whatsapp ओपन करने के बाद में आपको क्या करना है, आपको लगता है कि जिस कॉन्टैक्ट ने आपको ब्लॉक किया है आपको उस पर क्या करना है कि उसकी जो डीपी है उसको चेक करना है। आपको यहाँ पे चेक करना है उसकी डीपी आपको दिखाई देती है या नहीं। अगर उसकी डीपी आपको दिखाई नहीं देती है तो आप ये कह सकते हो कि उसने आपको ब्लॉक कर रखा है। लेकिन दोस्तों, कई बार क्या होता है कि अगला बंदा अपनी डीपी हटा देता है या अपनी डीपी नहीं लगाता है, तो उससे आप 100% श्योर नहीं हो सकते। तो दोस्तों, उसके बाद में आपको क्या करना है, आपको दूसरा ट्रिक अप्लाई करना है। तो दूसरा ट्रिक में क्या करना है, आपको उस बंदे का जो चैट है उसे ओपन करना है। उस बंदे की चैट में हाय हेलो कुछ भी टाइप करके भेजना है। अगर यहाँ पे आपको डबल टिक हो जाता है तो ये समझ लेना उस बंदे ने आपको ब्लॉक नहीं किया है। अगर आपको अगर आपके मैसेज को डबल टिक नहीं होता है, सिंगल टिक रहता है 12 घंटे के अंदर, 24 घंटे के अंदर। लेकिन दोस्तों क्या होता है कि 24 घंटे तक भी अगले बंदे ने नेट ऑन नहीं किया या अगले बंदे का नेट ख़त्म हो गया, ऐसा भी हो सकता है। तो इससे भी आप श्योर नहीं हो सकते कि अगले बंदे ने आपको ब्लॉक किया है या नहीं। तो ऐसे में आपको क्या करना है जिससे कि आपको 100% पता चल जाए कि आपको whatsapp पे ब्लॉक किया गया है। तो इसके लिए आपको बैक चले आना है। यहाँ से बैक आने के बाद में दोस्तों यहाँ पे आपको एक प्लस का आइकन दिखाई देगा, तो आपको इसी पे क्लिक करना है। प्लस आइकन पे क्लिक करने के बाद में ऊपर जो न्यू ग्रुप का ऑप्शन है उस पे आपको क्लिक करना है। न्यू ग्रुप पे क्लिक करने के बाद में आपको उस कॉन्टैक्ट को सिलेक्ट करना है, उस कॉन्टैक्ट को इस ऐड उस कॉन्टैक्ट को इस ग्रुप के अंदर ऐड करना है जो लगता है कि आपको उसने ब्लॉक कर रखा है। तो हमें यहाँ पे लगता है जो ए कॉन्टैक्ट है उसने हमें ब्लॉक कर रखा है, तो हम उसको सिलेक्ट करते हैं। ए को सिलेक्ट करने के बाद में यहाँ पे जो नीचे तीर का निशान है इस पे आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको ग्रुप का कुछ भी नाम लिखना है, तो जैसे मैंने एक्स वाई जेड ग्रुप का नाम लिख दिया है।
ग्रुप का नाम एंटर करने के बाद में आपको यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद में आप देख सकते हो ग्रुप क्रिएट हो गया है। अब आपको क्या करना है, इस ग्रुप को ओपन करना है। ग्रुप को ओपन करने के बाद में जो ग्रुप का नाम है उस पर आपको क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद में आपको नीचे आना है। नीचे यहाँ पे आपको देखना है उस ग्रुप के अंदर जिस बंदे को आपने जोड़ा था, जिस बंदे को आपने ऐड किया था, आपको लगता था कि उसने ब्लॉक कर रखा है, तो उसको आपको यहाँ पे देखना है वो इस ग्रुप के अंदर है या नहीं। अगर आपको वो कॉन्टैक्ट इस ग्रुप में दिख जाता है, का मतलब उसने आपको ब्लॉक नहीं किया है। अगर वो इस ग्रुप के मेंबर के अंदर नहीं है, इस ग्रुप के अंदर नहीं है, तो आप हंड्रेड परसेंट कह सकते हो कि उसने आपको ब्लॉक कर रखा है। दोस्तों कुछ इस तरह से आप ये चेक कर सकते हो, आप ये पता कर सकते हो कि आपको अगले बंदे ने व्हाट्सएप पे ब्लॉक कर रखा है या नहीं। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।